पैसिव वाइस की रचना बिहार के महान भिद्वानों ने की थी आईए हम लोग इसको काफी बिस्तार से समझने का प्रियास करते हैं पैसिव वाइस के लिए मा दुर्गा की कहानी एक समय की बात है किसी देश में एक राजा राज्य करता था वो हमेशा अपने राणियों के बीच समय बिताया करता था वो अपने राज के कारियों पर ध्यान नहीं देता था उसने शासन का भार एक चापलूस और अत्याचारी व्यक्ति को शौप दिया था वाक्य में चापलूस और अत्याचारी सब्जेक्ट होता है जो हमेशा मेहनती आदमी पर अत्याचार किया करता था और बहुत सताया करता था वाक्य मेहनती आदमी अब्जेक्ट होता है उहां के कुछ लोग बगल के एक मंदिर में जाकर पृतेक दिनि स्वर से प्राथना करते थे की इस वर उन लोगों को उस अत्याचारी राजा से मुक्ति दिलाएं वाक्य में अत्याचारी राजा फाइनाइट मेन वर्ब होता है उस मंदिर के देवता ने उस देश के लोगों को उस अत्याचारी राजा से मुक्ति दिलवाने के लिए मादुर्गा से प्राथना किया वाक्य में मादुर्गा भी है वाक्य में मादुर्गा भी होती है मादुर्गा उस देश के लोगों की रक्षा करने के लिए राजी हो गई और उस देश में पहुची यहां देश सेंटेंस होता है मादुर्गा के उस देश में पहुचते ही उन लोगों के देश में हलचल मच गई शोशित और पिरीत लोग खुशी से जूम उठे और आगे आगे अर्थात वाक्य में सबसे पहले आगे और अत्याचारी व्यक्ती खाई में जाकर छिप गए वाक्य में शोशित और पिरीत लोग अबजेक्ट होते हैं मा दुर्गा उस देश के लोगों को कुछ नहीं बोली केवल राजा के सिंघासन पर बैठ गई अर्थात राजा का रूप धारन कर ली और राजा का वध कर दी अर्थात राजा को तीसरी दुनिया में पहुँचा दी हम लोग कुछ उदाहरनों को मा दुरगा के कहानी के आधार पर एक्टिव से पैसिब में बदलना सीखें इस सेंटेंस की हिंदी होती है बाजीगर साप को पकरता है इस सेंटेंस को परने से पता चलता है कि बाजीगर अर्थात एजगलर अत्याचारी व्यक्ति है और शाप अर्थात एजग प्रीत व्यक्ति है प्रीत वस्तु है जब मा दुरगा इस देश में पहुँचती है अर्थात इस सेंटेंस में पहुँचती है तो सताया हुआ लोग एजग भाग कर सुरू में आ जाता है उसके बाद मा दुरगा अत्याचारी राजा को ढूंडती है जो इस सेंटेंस में फानाइट में वर्व के रूप में है और कैचिज है कैचिज यहां पांचमे फॉर्म में है इसलिए मा दुरगा इसका पांचमा फॉर्म धारन कर लेती है अर्थात बी पांचमा रूप धारन कर लेती है और बी का पांचमा रूप हम जानते हैं कि इज होता है और मा दुरगा जब इसका रूप धारन कर लेती है त्याचारी राजा का उसके बाद राजा का बध कर देती है अर्थात राजा को तीसरी दुनिया में भेज देती है अर्थात तीसरे फॉर्म में बदल देती है इसलिए भी जब कैचीज को तीसरे फॉर्म में बदल देती है तो कैचीज का तीसरा फॉर्म हम इसके बाद काट लिखते हैं उसके बाद क्या होता है जो अत्याचारी व्यक्ति एई जगलर है वो भाग कर एक खाई का ओट लेकर छिप जाता है और हम जानते हैं कि जिस तरह अंग्रेज को कंठी धारी कहने नहीं आया था तो उसने कहा था ठीक उसी तरह अंग्रेज को यहां खाई नहीं कहने आया तो उसने कहा बाई और बाई के बाद अत्याचारी व्यक्ति एई जगलर छिप जाता है और थात बाई का ओट लेकर अत्याचारी व्यक्ति एई जगलर छिप जाता है इस प्रकार एई जगलर कैचीज स्नेक का बनता है, a snake is caught by a juggler और इसकी हिंदी होती है, बाजी गर के द्वारा साप को पकरा जाता है, एक दूसरा उदाहरन देखें, the gardener, plucks flowers, इसकी हिंदी होती है, माली फूलों को तोड़ता है, इस sentence को देखने से पता चलता है, कि माली अत्यचारी वेकती है, अर्थात subject है, और फूलों को सोसित और पिरीत वेकती है, अर्थात object है, जब इस देश में, अर्थात जब इस sentence में मादूरगा पहुँचती है, तो सब्दों में हलचल मज जाती है, और जो इस sentence में सताया हुआ लोग है, flowers, अर्थात object, वह कर सुरू में आ जाता है, उसके बाद मादूरगा राजा को ढूंडती है, और राजा को देखती है, यह पाँचमे रूप में है, अर्थात वर पाँचमे फॉर्म है, इसलिए मादूरगा पाँचमे फॉर्म में आ जाती है, अर्थात भी पाँचमा फॉर्म ले लिती है, और हम जानते हैं कि पाँचमा फॉर्म होता है इस, लेकिन flowers के साथ पाँचमा फॉर्म इस नहीं आएगा, इसलिए हम यहां B का first form R लिखते हैं, क्योंकि हम जानते हैं present tense में, verb का first form आता है या fifth form आता है, first form या fifth form, दोनों में से कोई एक form आएगा, यहां पाँचमा फॉर्म नहीं आकर first form B का आता है R, उसके बाद मादुर्गा राजा का बध कर देती है, अर्थात उसको तीसरे दुनिया में भेज देती है, अर्थात B, वर्व को तीसरे form में बदल देती है, तो plucked का तीसरा form हो जाता है plucked, और जब राजा का बध करके उसे तीसरे दुनिया में भेज देती है, तो अत्याचारी व्यक्ति, जो subject के रूप में है gardener, खाई का ओट लेकर छिप जाता है, हम जानते हैं कि अंग्रेज को खाई नहीं कहने आया, इसलिए उसने कहा buy, अर्थात the gardener by का ओट लेकर छिप जाता है, इस परकार हम देखते हैं कि the gardener plucked flowers का passive voice बनता है, flowers are plucked by the gardener और इसकी हिंदी होती है, माली के द्वारा फूलों को तोड़ा जाता है, तीसरे उदाहरन को देखें, cats catch mice, इसकी हिंदी होती है, बिल्लिया चूहों को पकरती है, इस sentence को देखने से पता चलता है कि यहां बिल्लिया अत्याचारी है और चूहा सोसित है, जब मादुरगा इस देश में पहुँचती है, अर्थात जब भी इस sentence में पहुँचती है, तो सब्दों में हल्चल मज जाती है, और सताया हुआ लोग सोसित बैक्ती जो अबजेक्ट के रूप में है माईस भाग कर सुरू में आ जाती है माईस, उसके बाद मादुरगा इसमें राजा को ढूंडती है जो फानाइट में वर्व कैच है, और यहां कैच फर्स्ट फॉर्म में है, इसलिए मादुरगा बी फर्स्ट फॉर्म में आ जाती है और हम जानते हैं बी का फर्स्ट फॉर्म आर भी होता है इसलिए माईस के बाद बी का फर्स्ट फॉर्म आर लिखते हैं और मादुरगा क्या करती है राजा का वध कर देती है अर्थात इसको तीसरे दुनिया में भ बदल देती है, तो CATS से यह count हो जाता है. इसके बाद जो अत्याचारी रेत्ती CATS है, खाई का oat लेकर, अर्थात by का oat लेकर छिप जाता है. हम जानते हैं कि हम लोग बीहार में खाई कहते हैं और अंग्रेज को खाई नहीं कहने आया तो उसने कह दिया बाई और कैट्स बाई का ओट लेकर छिप जाती है इस परकार कैट्स कैच माइस का पैसिव वाइस बनता है माइस आर काट बाई कैट्स और इसकी हिंदी होती है बिल्लियों के द्वारा चुहों को पकरा जाता है इस लड़की को घूरता है या वह लड़का इस लड़की को निहारता है इस सेंटेंस को परने से पता चलता है कि वह लड़का अत्याचारी है और इस लड़की को अर्थात यह लड़की शोसित और पिरीट है जब इस देश में मादुरगा पहुँचती है अर्थात जब इ करती है this girl वह भाग कर सुरू में आ जाती है इस sentence में this girl object के रूप में है उसके बाद मादुर्गा क्या करती है राजा को ढूंडती है तो इस sentence में राजा है finite main verb के रूप में esterge मादुर्गा इसका रूप धारन कर लेती है और हम जानते हैं कि esterge fifth form में है इसलिए मादुर्ग पाच में रूप में आ जाएगी अर्थात b fifth form में आ जाएगी तो b का fifth form होता है is इसलिए हम b लिख देते हैं उसके बाद मादुर्गा राजा का बद कर देती है अर्थात राजा को तीसरे दुनिया में भेज देती है यहां b क्या करती है esterge at को तीसरे form में बदल देती है तो इसका तीसरे form होता है esterge at और सबसे अंतिम में जो अत्याचारी व्यक्ति होता है खाई का ओट लेकर छिप जाता है और हम जानते हैं कि अंग्रेज को खाई नहीं कहने आया तो उसने कहा by और the by जो अत्याचारी व्यक्ति है by का ओट लेकर सबसे लाष्ट में छिप जा वाइस बनता है this girl is stared at by that boy और इसकी हिंदी होती है उस लरका के द्वारा इस लरकी को घूरा जाता है या उस लरका के द्वारा इस लरकी को निहारा जाता है इस सेंटेंस में हम लोगों ने देखा कि वह लरका अत्याचारी है और यह लरकी सोसित और पिरीत है यह लरकी ही मह करती होगी कि उस पर क्या बीत रही होती है और वह लड़का को तो बहुत मज़ा आ रहा होता है बहुत आनंद आ रहा होता है अब एक पांच में उदारन को देखें लेकिन तुम ही जानते हो कि तुम पर क्या केबल तुम ही जान सकते हो कि तुम्हारी क्या इस्थिती होती है। तुम्हारी क्या इस्थिती होती है। इस्थिती होती है। Bits को तीसरे दुनिया में भेज देती है अर्थात Bits को तीसरे रूप में बदल देती है और Bits का तीसरे रूप होता है Beaten अर्थात हम यहां R के बाद Beaten लिख देते हैं और Antim में क्या होता है जो अत्याचारी बैखती है यहां That Girl वह भाग कर Antim में चला जाता है और खाई का ओट लेकर छिप जाता है और हम जानते हैं कि अंग्रेज को खाई कहने नहीं आया तो उसने कहा By अर्थात That Girl बाई का ओट लेकर Antim में जाकर छिप जाती है इस परकार हम देखते हैं कि That Girl Bits You का Passive Voice बनता है You are beaten by that girl और इसकी हिंदी होती है उस लरकी के द्वारा तुम्हें पीटा जाता है इस सेंटेंस से बिलकुल असपस्ट है कि इस सेंटेंस में वह लरकी अत्यचारी है और तुम्हें सोषित और पिरीत वैक्ती है अर्थात इस sentence में वहलर की subject है और तुम्हें object है पांच उदाहरनों से आप समझ गए होंगे की नमबर वन कहानी का अत्याचारी व्यक्ति sentence का subject होता है नमबर टू कहानी का राजा sentence का verb होता है अर्थात finite main verb होता है हम लोगों ने पांच उदाहरनों से यह भी सीखा की जब किसी sentence को हम active से passive में बदलते हैं और यदि हम मादुरगा की कहानी को खुब अच्छी तरह से समझ लेते हैं तो इससे हमको बहुत अधिक मदद मिलती है और इस कहानी के माध्यम से अर्थात मादुरगा के कहानी के माध्यम से हम किसी भी sentence का active से passive बना सकते हैं जब हम किसी sentence को active से passive में बदलेंगे तो कुछ महतपूर्ण बातें आपको याद रखनी होगी वह महतपूर्ण बातें हैं जब किसी देश की महरानी मादुरगा स्वेंग होगी तो उस देश में सोसित लोग नहीं होंगे अर्थात जब किसी देश की महरानी मादुरगा खुद होगी तो उस देश में सोसित और पिरीत व्यक्ती रहेंगे ही नहीं अर्थात जब किसी sentence में भी finite main work के रूप में होगा तो उस sentence में object किसी भी हालत में नहीं होगा जब मादुरगा स्वें महरानी है तो किसी राजा को मारनी की आवसकता नहीं है अर्थात जब मादुरगा किसी देश की स्वेंगी महरानी है तो मारेगी किसको अर्थात यदी किसी sentence में भी खुद ही finite main work के रूप में है तो इस sentence का passive voice बनाने के लिए भी इस sentence में नहीं आएगी अर्थात इस sentence का हम passive voice नहीं बना सकते हैं जिस sentence में भी finite main verb के रूप में पहले से हो हमने कुछ महत्पून बातों को पढ़ा हम लोगों ने कुछ महत्पून बातें पर ही उसकी आधार पर एक पहला निसकर्स है जब किसी वाक्य में भी स्वयम finite main verb होगा तो पहली बात उस sentence में object नहीं होगा और दूसरी बात उस sentence का passive voice भी नहीं बनेगा इस बात को आप खुब अच्छी तरह याद रख लें अब हम मा दुरगा के कहानी के आधार पर active से passive बनाने के कुछ सामानी नियम बनाते हैं उन नियमों को देखें active voice से passive voice में बदलने के सामानी नियम नमबर वन सबसे पहले active voice के object को subject के रूप में लिखा जाता है note यदि active voice का object कोई प्रनावन हो तो passive voice में subject के रूप में लिखने से पहले उसके case फॉर्म का भी ध्यान रखना पड़ता है अर्थात उसका रूप बदल जाता है case के अनुसार यदि active voice में कोई प्रनावन objective case में हो तो passive voice में बदलते समय उस प्रनावन को nominative case में बदल दिया जाता है जैसे की by me बदल कर I हो जाता है by us बदल कर we हो जाता है by you बदल कर you हो जाता है अर्थात you में कोई परिवर्तन नहीं होता है by him बदल कर he हो जाता है by her बदल कर she हो जाता है by them बदल कर they हो जाता है इस बात को आप ध्यान रखें कि object बदल कर subject के रूप में आ जाता है यानि objective case में यदि है object है तो nominative case में आ जाता है अर्थात subject के रूप में बदल जाता है active से passive में बदलते समय दूसरा सामान इनियम है माता दुरगा के कहानी के अधार पर object को subject के रूप में लिखने के बाद यदि helping verb हो तो सभी helping verb को जियों का त्यों लिखा जाता है यहां केबल प्रथम helping verb का रूप subject के अनुसार बदलता है जब हम किसी sentence को active से passive में बदलते हैं तो तीसरा समान इनियम है सभी helping verb को जियों का त्यों लिखने के बाद finite main verb जिस रूप में रहता है उसी रूप में helping verb बी को लिखा जाता है बी का रूप याद कर लें अर्थात राजा जिस रूप में होता है मादुरगा उसी का रूप धारन कर लेती हैं इस बात को आप दियान रखेंगे और यहां मादुरगा कौन है बी यानि finite main verb जिस भी रूप में होगा वही रूप बी अपना लेगी अर्थात बी वही रूप में आ जाएगी जिस रूप में finite main verb होता है इस बात को आप हमेशा याद रखें यह active से passive में बदलते समय सबसे बरी बात है बी का पहला रूप होता है BMR बी का दूसरा रूप होता है वाजवर और ध्यान रखें आप WERE को वेर ना परहें हम लोग बिहार के अधिकतर छात्र इसको वेर पर लेते हैं यह वेर नहीं है यह वर है आप किसी भी मोटी डिक्शनरी में देख सकते हैं बी का third form होता है being बी का fourth form होता है being बी का fifth form होता है is बी का पांचो रूप आप खुब अच्छी तरह से याद रख लें क्योंकि मादुर्गा के अधार पर हम active से passive voice बनाते हैं तो मादुर्गा को आपको कभी नहीं भूलना चाहिए अर्थात B का रूप आप हर हालत में कर लें क्योंकि किसी भी sentence में मादुर्गा B ही है और किसी भी sentence को active से passive में बदलते समय सबसे बड़ा कमाल B का ही तो है किसी भी sentence को active से passive में बदलते समय चौथा सामानिनियम है B का रूप लिख लेने के बाद finite main वर्व का तीसरा रूप लिखा जाता है अर्थात जिस रूप में finite main verb है उसी रूप में B का रूप लिख लेने के बाद finite main verb का तीसरा रूप लिखा जाता है पांचमा सामानिनियम है फानाइट मेन वर्व का तीसरा रूप लिखने के बाद बाई का प्रियोग कर एक्टिव वाइस के सबजेक्ट को अबजेक्ट के रूप में लिखा जाता है Passive के By प्लस Object को By प्लस Agent के नाम से भी जाना जाता है Note अर्थात कुछ विशेस वाते हैं दरस्टब्य यदि Active Vice का Subject कोई प्रनावन हो तो Passive Vice में Object के रूप में लिखने से पहले उसके Case Form का भी ध्यान रखना पड़ता है अर्थात प्रनावन का Case बदल जाता है प्रनावन नॉमिनेटिव केस में होता है उसको Passive Vice में Objective Case में बदल दिया जाता है जैसे कि I को By मी में बदल दिया जाता है We को By अश में बदल दिया जाता है You को By यू में बदल दिया जाता है He को By हिम में बदल दिया जाता है she को by her में बदल दिया जाता है और they को by them में बदल दिया जाता है ये बदलाओ केबल प्रणाउन के साथ होता है अन्य शब्दों के साथ नहीं active से passive में बदलने का छठा सामाने नियम अंत में वाकिके अन्य शब्दों को लिखा जाता है dear students आप खुँँ अच्छी तरह समझ गए होंगे कि जब हम किसी sentence को active से passive में बदलते हैं तो माता दुरगा की कहानी कितनी लावधायक है मुझे पूरा विश्वास है कि आप समझ गए होंगे कि मा दुरगा की कहानी को बिहार के बिद्वानों ने बनाया ही था passive wise को समझाने के लिए अब दुवारा से हम लोग मात दुरगा की कहानी को ध्यान पुरवक पढ़ते हैं और पहले से थोरा अधिक गहराई से समझने का प्रियास करते हैं इसके लिए दो कहानियों को देखते हैं दो कहानियों के बारे में जानते हैं पहली कहानी एक समय की बात है किसी देश में एक राजा राज करता था वो हमेशा अपने राणियों के बीच समय बिताया करता था वो अपने राज के कारियों पर ध्यान नहीं देता था उसने सासन का भार एक चापलूस और अत्याचारी व्यक्ति को शौप दिया था जो हमेशा मेहनती आदमी पर अत्याचार किया करता था और बहुत सताया करता था उहां के कुछ लोग बगल के एक मंदिर में जाकर परती एक दिन इस्वर से प्राथना करते थे कि इस्वर उन लोगों को उस अत्याचारी राजा से मुक्ति दिलाएं उस मंदिर के देवता ने उस देश के लोगों को उस अत्याचारी राजा से मुक्ति दिलवाने के लिए मादुरगा से प्राथना किया मादुरगा उस देश के लोगों की रक्षक करने के लिए राजी हो गई और उस देश में पहुँची मादुर्गा के उस देश में पहुँचते ही उन लोगों के देश में हलचल मच गई सोसित और पिरीत लोग खुसी से जूम उठे और आगे आगे और अत्याचारी वेक्ती खाई में जाकर छिप गए मादुर्गा उस देश के लोगों को कुछ नहीं बोली केवल राजा के सिंगहासन पर बैठ गई अर्थात राजा का रूप धारन कर ली और राजा का वध कर दी अर्थात राजा को तीसरी दुनिया में पहुँचा दी इसी कहानी को बदल कर किसी ने दूसरे ढंग से कही है जो इस प्रकार है एक बार मादूरगा गर्व जोन में रहकर गर्व ग्रिह में रहकर गुफा में रहकर अपने नौ रूपों को धारन करते हुए भैरव का बद कर देती है इन दोनों कहानियों के अलावा मैं एक चीज और कहना चाहूंगा कि हमारे देश में काल भैरव का एक बहुत पुराना मंदिर है दोनों शब्दों का हमेशा एक साथ प्रियोग किया जाता है काल भैरव में से एक सब्द काल का हम लोग आज भी प्रियोग करते हैं लेकिन भैरव शब्द के जगह पर हम लोग क्रिया शब्द का प्रयोग करते हैं यह भैरव से कब क्रिया बन गया यह बात भासा बिज्ञान के बिद्वान लोग बताएंगे काल का अर्थ होता है शमय या मौत या तनाव इत्यादी हमारे यहां काल भैरव केवल सास्त्रों की बात रह गई है अंग्रेज लोग भी इन दोनों शब्दों को बदले हुए रूप में प्रयोग कर रहे हैं काल को उन्होंने अपने भासा में टेंस कहा और भैरव को उन्होंने वर्भ ही रहने दिया अंग्रेज लोगों का वर्भ शब्द भैरव का ही बदला हुआ रूप है हमारे बिहार में आज भी लोग वर्भ को भर्भ परते हैं आप कह सकते हैं की अंग्रेज लोगों का वर्भ हमारे भैरव सब्द से ही बना हुआ है आप जब भी टेंस परहेंगे, तो आपको वर्व परहना ही परेगा, वर्व के बिना आप टेंस की कल्पना नहीं कर सकते, अतर टेंस परहने के लिए आपको वर्व परहना ही परेगा, इसलिए काल भैरव कहा जाता है, नो की भैरव काल, मेरे कहने का मतलब यह है कि काल परहेंगे तो भैरव परहना ही परेगा, लेकिन भैरव परहेंगे तो काल परहना जरूरी नहीं है, इसलिए हमारे भारत में काल भैरव कहा जाता है, भैरव काल नहीं कहा जाता है, अतह काल भैरव दो अलग अलग पद हैं लेकिन भैरव के बिना काल का कोई मतलब नहीं है यही कारण है कि हमारे पुर्वजों ने इन दो सब्दों को हमेशा एक साथ रख कर कहा और इसका प्रयोग अंग्रेज लोग भी करते हैं हमारे यहां कब काल भैरव से भैरव सब्द हट कर काल क्रिया हो गया यह भासा विज्ञानी ही बता सकते हैं हमने देखा कि माता दुर्गा के दोनों कहानियों में भैरव सब्द का प्रयोग वर्व के लिए हुआ है अंतर केवल इतना है कि माता दुर्गा की पहली कहानी बिहार के लोगों ने बनाई और पहली मूल कहानी को ही बिहार के बाहर के लोगों ने अपने धंग से कही बिहार के बाहर के लोगों ने अपने धंग से कही तो कई और कहानियां बन गई दूसरी कहानी में एक बहुत ही अच्छी बात या है कि उन्होंने राक्षस भैरव सब्द का प्रियोग किया अर्थात उन्होंने अस्पस्ट कर दिया कि राक्षस भैरव सब्द ही सकर्मक क्रिया या ट्रेंजिटिव वर्व है भारत के अलग अलग भागों के अलग अलग किताबों में कहानी में थोड़ा थोड़ा अंतर है मुझे पूरा विश्वास है कि इन दो कहानीयों के बारे में आप लोग मुझसे भी अधिक अच्छी तरह जानते हैं लेकिन मूल बातें सभी किताबों में एक ही है इन किताबों में कुछ सब्दों का प्रियोग हुआ है जिसको मैं यहां लिख रहा हूँ क्योंकि इन सब्दों की हमें बहुत आवस्चक्ता पड़ेगी इन ही सब्दों को हम बार-बार देखेंगे कि इसका आज के संदर्व में क्या अर्थ है सास्त्रों में जहां देवता या सूर या पुन्यात्मा सब्द का प्रियोग हुआ है आज के ग्रामर में उसे हम अकर्मक्रिया या इंटेंजिटिव वर्व कहते हैं शास्त्रों में जहां देवी या भैरवी सब्द का प्रियोग हुआ है आज के संदर में आज के ग्रामर में उसे सहाय क्रिया कहते हैं या हेल्पिंग वर्व कहते हैं हेल्पिंग वर्व को भी हम देवता के ग्रूप में ही रखेंगे क्योंकि जब यह में वर्व बन जाती है अर्थात जब प्राइमरी हेल्पिंग वर्व बी, डू और हैब में वर्व बन जाती है तो यह इंटेंजिटिव वर्व बन जाती है सास्त्रों में जहां अशुर या राक्षस या दानव या दैत या अत्याचारी या राजा या अगोरी सब्द का प्रियोग हुआ है आज के ग्रामर में उस सब्द के जगा पर शकर्मक्रिया या ट्रैंजिटिव वर्व का प्रियोग किया जाता है सास्त्रों में जहां गर्व जोन या लड़ाई का मैदान या गुफा लिखा हुआ है उस सब्द के जगह पर आप आज के ग्रामर में पैसी वाइस या कर्मवाच लिख सकते हैं सास्त्रों में जहां राजा का साथ देने वाला या दूष्ट लोग का प्रियोग किया गया है उस सब्द के जगह पर आप सब्जेक्ट या कर्ता लिख सकते हैं शास्त्रों में जहां सताय गए लोग या सोशित लोग या प्रीत लोग या मेहनती लोग लिखा गया है उस सब्द के जगह पर आप आज के संदर्व में आज के ग्रामर में आज के ब्याकरन में आप उबजेक्ट या कर्म लिख सकते हैं अब हम देखते हैं कि माता दुर्गा की कहानी से हमें कितनी बातें मालूम होती हैं पहली बात इस कहानी में कहीं भी देवता या शुर लराई में भाग नहीं लेते हैं केवल माता दुर्गा और राक्षसों के बीच लराई होती है केवल अकेली मादुरगा हजारों राक्षसों को मारती है सामान्य जीवन में ऐसा किनी भी परिष्थितियों में संभव नहीं है लेकिन यह बिलकुल सही कहानी है क्योंकि पैसिव वाइस में केवल भी हजारों ट्रैंजिटिव वर्वों को मार कर तीसरी दुनिया में पहुँचा देती है अर्थात तीसरे रूप में बदल देती है मेरे विचार से भारत या भारत के बाहर रहने वाले लोग जिन के मन में यह संका थी की कैसे अकेली माता दुरगा हजारों राक्षसों को जान से मार देती हैं हट गई होगी हम लोगों को बहुत ही आस्चर्ज लगता है कि केवल अकेली माता दुरगा कैसे हजारों राक्छसों को मारती है और पैसिव वाइस में जब आप देखेंगे तो पैसिव वाइस में भी यही होता है मात्र अकेले भी हजारों ट्रांजिटिव वर्व को तीसरे फॉर्म में बदलती है और तीसरी दुनिया में जब बदलती है तो सहाविक है भी हजारों ट्रांजिटिव को जान से मार देती है और उसे तीसरी दुनिया में भेज देती है अर्थात तीसरे रूप में बदल देती है दूसरी बात जिस रूप में राक्षस रहता है मादुरगा उसी रूप में आकर राक्षसों का बद कर देती है पैसिव वाइस में भी यही होता है जिस रूप में ट्रैंजिटिव वर्व होता है वही रूप भी धारण कर लेती है और tanzitive vertically को तीसरी दुनिया में पुहुचा देती है अर्था तीसरे रूप में बदल देती है हम लोग बचपन में सुनते थे कि माता दुरगा कई रूप धारण करती है और जिस रूप में राक्षस होता है वही रूप माता दुरगा धारन कर लेती है और राक्षस को जान से मार देती है पैसिव वाइस में भी यही होता है भी हजारों राक्षसों का रूप धारन करके उसको जान से मार देती है और उसे तीसरी दुनिया में पहुँचा देती है यानि हजारों ट्रांजिटिव वर्व को तीसरे रूप में बदल देती है तीसरी बात माता दुर्गा नौ दिनों तक राक्षसों से लर कर राक्षसों का बद करती है या माता दुर्गा नौ महिनों तक गुफा में रह कर भैरव का बद करती है इहां मूल कहानी से थोड़ा अंतर है कि पुराने कहानियों में नौ रूपों को नौ दिन या नौ महिना या नौ वर्स कहा गया है इसलिए बिद्वानों से मेरा निवेदन है कि वे इस कहानी में शुधार करके नौ दिनों या नौ महिनों या नौ वर्सों के श्थान पर नौ रूपों को लिखें क्योंकि बिहार के विद्वानों के द्वारा बनाई गई कहानी में माता दुरगा के नौ रूपों की चर्चा है सचमुच में भी नौ रूप धारन करके राक्षसों अर्थात वहरव को मारती हैं अर्थात B, नौ रूपों में आकर टैंजिटिव वर्वों को जान से मार कर तीसरी दुनिया में पहुचा देती हैं, अर्थात तीसरे रूप में बदल देती हैं, और हम लोग बिहार में, दसहरा पूजा में माता दुरगा की नौ रूपों की पूजा नौ दिनों तक करते है मेरे विचार से उन लोगों के मन से यह संका हट गई होगी, जो यह सोचते हैं कि जब माता दुरगा आदी सकती हैं, तो वे राक्षसों को एक दीन में भी मार सकती थी, फिर उनको राक्षसों को मारने में नौ दिन क्यों लगे, यहां नौ दिन नहीं हैं, बलकि नौ रूप होते हैं, जिन में से अब एक रूप आठ का प्रियोग नहीं होता है, चौथी बात, जिस देश का राजा देवता होंगे, उस देश के लोग सुखी होंगे, ऐसे देश में दुखी या सताय गए लोग नहीं होंगे, ऐसे राजा को माता दुरगा क्यों मारेगी, ठी जिक यही बात, पैसिव वाइस में होती है, जिस सेंटेंस में इंचैंजिटिव वर्ब, फणाइट में वर्ब होता है, उस सेंटेंस में ऑवजक्ट नहीं होता है, ऑवजक्ट नहीं होता है, अर्थात, सताय गए लोग नहीं होते हैं, इसलिए इस परकार के वाक्यों में बी प्रवेश नहीं करता है अर्थात माता दुर्गा प्रवेश नहीं करती है और बी इंटेंजिटिव वर्व को मारकर अर्थात देवता को मारकर तीसरे रूप में नहीं बदलती है मेरे बिचार से ऐसे लोग जो कहते हैं कि माता दुर्गा आदी शक्ती हैं तो वह देवता और राक्षस दोनों की माता हुई तो फिर दानव को ही क्यों मारती हैं आपका प्रस्णिया है कि बी केबल टैंजिटिव वर्व को ही मार कर तीसरी दुनिया में क्यों भेजती हैं इंटेंजिटिव वर्व का रूप क्यों नहीं बदलती है मेरे कहने का मतलब आप समझ गये होंगे हम लोग पैसिव वाइस में इंटेंजिटिव वर्व जब रहता है तो उसका पैसिव वाइस बनाते ही नहीं है तो इंटेंजिटिव वर्व का रूप भी क्यों बदलेगी यानि उसको मार कर तीसरी दुनिया में क्यों भेजेगी वही बात दुरगा माता की कहानी में भी है कि माता दुरगा किसी भी देवता को नहीं मारती है क्योंकि आज के संदर में देवता इंटेंजिटिव वर्व है पांचमी बात जिस देश का राजा अत्याचारी होता था या जिस देश का राजा राक्षस होता था अर्था जिस देश में सताय गए लोग होते थे उसी देश के राजा का मादुर्गा बद कर देती थी पैसिव वाइस में भी यही होता है जिस सेंटेंस में आवजक्ट होता है अर्था जिस सेंटेंस में टैंजटिव वर्व होता है उसी टैंजटिव वर्व को भी मार कर तीसरी दुनिया में भेज़ देती है अर्था तीसरे रूप में बदल देती है इस कहानी से हमें छठी बा बात मालूम होती है जिस देश में माता दुर्गा पहुंशती हैं सताय गए लोग खुश होकर आगे आ जाते हैं पैसिव वाइस में भी यही होता है जब सेंटेंस में भी प्रवेश करती है तो अब्जेक्ट शुरू में आ जाता है माता दुर्गा की कहानी से हमें सात्मी बात मालूम होती है जिस देश माता दुर्गा पहुंशती हैं राजा का साथ देने वाला बैक्ती माता दुर्गा के डर से दूर भाग कर खाई में जाकर छिप जाता है कुछ लोग किसी दूसरे चीज का ओट लेकर छिप जाता है कुछ लोग तो इतना डर जाते हैं कि अपना रूप भी बदल लेते हैं पैसी वाइस में भी यही होता है टैंजिटिव वर्व का साथ देने वाला सबजेक्ट भाग कर अंतिम में जाकर बाई का ओट लेकर छिप जाता है कुछ सबजेक्ट बाई के अलावा एट या विद इत्यादी का ओट लेकर छिप जाता है अंग्रेज लोगों को खाई कहने नहीं आया इसलिए उन लोगों ने खाई को बाई कहा कुछ सबजेक्ट जो प्रनावन के रूप में होता है अपना रूप बदल लेता है माता दुरगा की कहानी से हमें आठमी बात मालुम होती है इस कहानी में एक बिचितर ही नहीं बलकि बहुत ही बिचितर बात है की माता दुरगा राक्षसों को दर्दनाक मौत मारने के बाद भी अपने बगल में अपने बाद जगह देती है पैसिव वाइस में भी यही बात होती है की जब भी टैंजिटिव वर्व को जान से मार कर तीसरी दुनिया में भेज देती है तो भी के तुरंत बाद ही टैंजिटिव वर्व तीसरी रूप में आता है मुझे पूरा विश्वास है की जिन वेक्टियों को यह संका है की यह कैसे हो सकता है कि माता दुरगा जिन राक्षसों को ददनाक मौत देती हैं उन्ही राक्षसों का उन्ही के बगल में पूजा होती है माता दुरगा की कहानी से हमें नौमी बात मालुम होती है पहली बात में हम लोग उने देखा कि इस कहानी में कहीं भी देवता या सुर्भाग नहीं लेते हैं पैसिव वाइस में भी यही होता है कि कहीं भी इंटेंजिटिव वर्वों की चर्चा नहीं होती है माता दुर्गा की कहानी से हमें दसमी बात मालुम होती है माता दुर्गा के कहानी में हम लोग देखते हैं कि कहीं भी देवताओं या सुरों की लड़ाई माता दुर्गा से नहीं होती है अर्थात लड़ाई का मैदान नहीं बनता है पैसिव वाइस में भी यही होता है यदि sentence में intensity वर्व होता है तो उसका passive voice नहीं बनता है यह चौथी बात से मिलती जुलती है अर्थात यह दस्मी बात चौथी बात से थोरी थोरी मिलती जुलती है इस कहानी से हमें 11 बात मालूम होती है माता दुर्गा के कहानी में हम लोग देखते हैं कि किनी भी देवियों या भैर्वियों की लड़ाई माता दुर्गा से नहीं होती है यही बात passive voice में भी होती है यदि sentence में helping verb होते हैं तो भी उसे कुछ भी नहीं करती हैं अर्थात sentence के helping verb में कोई पड़िवर्तन नहीं होता है माता दुर्गा के दो कहानियों के आधार पर मैं पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि पैसिव वाइस की खोज या पैसिव वाइस की रचना बिहार के महान विद्वानों ने की थी बिहार के महान विद्वानों ने पैसिव वाइस को सरल भासा में समझाने के लिए माता दुर्गा की कहानी की रचना की थी आप यदि माता दुर्गा की कहानी को पैसिव वाइस से जोर कर देखते हैं तो माता दुर्गा की कहानी में जितनी भी बीचितर बात है जितना भी आपको अटपटी बात लगती है सब आपको इसमें सही का सही लगेगा अब मेरी आप से अगली भेंट अगले वीडियो में होगी तब तक के लिए बाई बाई